मेरी ऊर्जा के स्रोत प्यारे बच्चों, सदा खुश रहो, सफलता तुम्हारे कदम चूमे। हम पढ़ रहे थे विद्यापति। विद्यापति जो आदिकाल और भक्ति काल की जो संधि वेला है, उस संधि काल के कवि माने जाते हैं। और मैथिली इनकी भाषा है। श्रृंगार रस और उसमें भी संयोग श्रृंगार का इनकी कविता में हमको बहुतायत से जो धारा प्रवाहित हो रही है वो हमें देखने को मिलती है। इनके जो पद हैं वो छंद युक्त हैं, उनकी जो यति गति और वो बिल्कुल तुक और लय के अनुकूल है। संगीतात्मकता है, ध्वनात्मकता है, गेयता का गुण है। तभी तो मिथिलांचल के सांस्कृतिक जीवन की एक महत्वपूर्ण निधि है विद्यापति के जो पद हैं, जो हर मांगलिक अवसर पर गाए जाते हैं और याद किए जाते हैं। आज भी आप चले जाइए बिहार में तो विद्यापति के पद हमें कदम कदम पर लोगों के सुर में, लोगों के स्वरों में रचे बसे दिखाई देंगे। तो हम पढ़ रहे थे विद्यापति के पद में जो जिसमें उन्होंने राधा कृष्ण के माध्यम से अलौकिक और लौकिक दोनों तरीके की प्रेम की अभिव्यंजना हमारे सामने की है। हमने उनका पहला पद देखा था जिसमें उन्होंने देखा था कि जो कृष्ण हैं, जो नंद नंदन हैं, वो कदम्ब के पेड़ के तले धीरे धीरे मुरली बजा रहे हैं और राधा का इंतजार कर रहे हैं। आते जाते जो गोपियां हैं सबसे राधा के बारे में पूछ रही हैं। लेकिन जो राधा है वो उनकी बांसुरी पे मोहित तो है, सब कुछ उस पर वारना भी चाहती है, लेकिन लोक लाज के कारण वह मोहन से, कृष्ण से ये विनती कर रही है, सुन रसिया अब ना बजाओ विपिन बसिया। और जब राधा उनसे मिलने नहीं जा पा रही है कृष्ण से, तो कृष्ण विरह में व्याकुल हो गए हैं। विरह व्याकुल बकुल तरुतर पेखल नंद कुमार रे, नील नीरज नयन संग सके ढरे नीर अपार रे। और उनकी जो भावुकता है, उनका जो विरह है, उनका जो वियोग है, उसे वो संभाल नहीं पा रहे हैं कृष्ण। वो बेहाल होकर जमीन पे गिर पड़ते हैं। उनके जो माला उन्होंने पहन रखी है वो सब उनकी मोती बिखर जाते हैं चारों तरफ। और जब वो इतने बेहाल हैं, राधा से मिलने के लिए बहुत आतुर हैं, बहुत व्याकुल हैं, तो एक दिन उनको अवसर मिल जाता है राधा से मिलने के लिए। और आज हम इसी पद को पढ़ने जा रहे हैं। कुंज भवन से चली वेल है रोकल गिरधारी। जो राधा है वो अपनी सखियों के साथ कुंज भवन से निकल के आ रही है। हम सब जानते हैं कि जो गोकुल की जो नारियां थीं, जो ब्रजवासियां थीं, वो दधि बेचने के लिए, माखन बेचने के लिए, दूध गौरस वगैरह बेचने के लिए दूध जाया करती थी और लौट के आया करती थी। तो जो राधा है वो सखियों के साथ चली आ रही है और जैसे ही वो कुंज भवन से निकलती है तो रोकल गिरधारी, गिरधारी उनको बीच में ही रोक लेते हैं। और जब गिरधारी उनको बीच में ही रोक लेते हैं और सखियां उनके साथ हैं, तो जो राधा है वो लोक मर्यादा का डर दिखाती है कृष्ण को और कहती है, एक ही नगर बसु माधव है जनु कर बटमारी। है माधव, हम तो एक ही नगर के रहने वाले हैं, एक ही शहर के रहने वाले हैं, सारे जो हमारे नगर के लोग हैं वह तुमको और मुझको सबको जानते हैं, और तुम मेरा रास्ता यदि इस तरीके से बीच में रोक लोगे तो ये तो मेरे लिए बड़ा लोक में अपवाद का कारण बन जाएगा। तो तुम मुझे मेरे साथ इस तरीके की बटमारी, इस तरीके की मतलब बाधाएं, परेशानियां मेरे लिए खड़ी मत करो, तुम मुझे छोड़ दो। और जैसे ही राधा ये कहकर आगे बढ़ बढ़ती है और अपने रास्ता जाने लगती है कि कृष्ण आगे बढ़कर राधा का आंचल पकड़ लेते हैं, उसको रोकने के लिए जाने नहीं देते। तो राधा फिर डर दिखाती है, छाड़ कन्हैया मोर आंचर है फाटत नवसारी। हे कन्हैया तू मेरे आंचल को छोड़ दे, मैंने नई नई साड़ी पहनी हुई है और ये मेरी जो नई साड़ी है इस खींचातानी में फट जाएगी, और जब फट जाएगी तो क्या होगा कि अपजस होयत जगत भरी है जनु करे उघारी। और देखो तुम जब मेरी साड़ी को पकड़ रहे हो, मैं जाने की जिद कर रही हूँ तो साड़ी फट जाएगी और मुझे तुम नग्न कर दोगे, उघाड़ा कर दोगे, जो मेरे अपयश का बहुत बड़ा कारण बनेगा। संगक सखी अगुआइल रे हम एक सर नारी। लेकिन कृष्ण का इन सारे अनुनय विनय पर कृष्ण पर कोई असर नहीं पड़ता, वो राधा को नहीं जाने देते। तो राधा फिर एक डर दिखाती है, क्या दिखाती है कि संगक सखी अगुआइल रे हम एक सर नारी, हम सारी के सारी नारियां एक साथ यहाँ आई थी दधी बेचने के लिए और वापस एक साथ ही जा रही थी। मेरे संग की जो सारी सखियां हैं वो आगे चली गई हैं, मैं अकेली रह गई हूँ, तो मुझे तुम जाने दो, सखियों के साथ मुझे जाने दो, वरना समाज में सब लोग पूछेंगे कि तुम तो आगे, राधा क्यों पीछे रह गई, इसलिए तुम मुझे जाने दो। दामनी आए तुलाइल है एक रात अंधारी। और फिर राधा बहुत डर दिखा रही है कृष्ण को कि देखो सारी संग मेरे साथ की जो सखियां हैं वो आगे चली गई हैं और आसमान में देखो बिजली चमक रही है और वो मुझे डरा रही है और रात अंधियारी है और इस अंधारी रात में जब बिजली कड़क रही है तो मुझे और ज़्यादा डर लग रहा है, इसलिए तुम मुझे मेरी सखियों के साथ जाने दो, मैं अकेली रह जाऊंगी और मैं डर जाऊंगी। भने भने विद्यापति गाउल है सुन गनुमत नारी, हरि के संग किछु डर नहीं है तू है परम गंवारी। और जब इस तरीके से राधा कृष्ण से अपना पीछा छुड़ाना चाह रही है और तरह तरीके के डर उनको दिखा रही है, लोक लोक लज्जा का डर दिखा रही है, सामाजिक मर्यादा का डर दिखा रही है और सखियों के आगे जाकर और, और प्रकृति प्रकृति से डरने का जो डर दिखा रही है कि मैं अकेली नारी हूँ, डर जाऊंगी, मुझे जाने दो, रात अंधेरी है। तो विद्यापति कह रहे हैं कि हे राधा तुम तो बहुत गुणमती हो, मतलब मैंने तो सुना है कि तुम बहुत ही ज्यादा गुणमती नारी हो, बुद्धिमती नारी हो। और हकीकत है कि राधा बहुत ही बुद्धिमती नारी थी। वो कहते तुम तो बहुत बुद्धिमान हो, तुम इस तरीके की बातें कैसे कर सकती हो, क्या तुम नहीं जानती हो कि हरि के संगे कुछ डर नहीं, तुम तो हरि के साथ हो, कृष्ण के साथ हो, और जब कृष्ण के साथ हो तो फिर काय का डर, काय तो लोक लाज का डर, और क्या ये बिजली चमक रही है और रात अंधेरी है और मैं अकेली रह जाऊंगी, ये सब तो एक सामान्य व्यक्ति के, सामान्य नारी के डर हो सकते हैं। तुम तो बहुत गुणवती गणवंती नारी हो, तुम ये क्यों डर रही हो? और तुम्हारी इन बातों से मुझे लग रहा है जैसे तुम तो बहुत गंवार हो, जबकि तुम गंवार हो नहीं, पर गंवारों जैसी तुम बात कर रही हो, मतलब अज्ञानता की बात कर रही हो। हरि का जो प्रताप है वो तुम नहीं जानती हो। कृष्ण तो साक्षात हरि और विष्णु के अवतार हैं और उनके साथ रखे तुम्हें किसी का डर डरने की कोई आशंका ही नहीं होनी चाहिए। तो तुम इस तरीके की गंवारों वाली बात या अज्ञानता वाली बात मत करो। इस तरीके से विद्यापति राधा को समझाने, मतलब सखी के माध्यम से उन्होंने राधा को ये चीज समझाई है। क्लियर? आगे चलते हैं। आगे ये है, आगे इसका संदर्भ तो वही है जो मैं पांचवा पद आपको पढ़ाने जा रही हूँ, इसका संदर्भ तो वही है कि विद्यापति रचनाकार हैं, विद्या पदावली से ही ये उद्धृत है और वही इनकी मैथिली भाषा है। और आप अलंकार देखेंगे इसमें उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, अनुप्रास अलंकार, अंत्य अनुप्रास अलंकार, सारे अलंकार आपको देखने को, इनके सौंदर्य देखने को आपको मिल रहा है। और जो छंद है वो पद है और जिसकी जो यति और गति है वो बिल्कुल संगीतात्मक गेयता के अनुरूप है। लय और ताल उसमें पूरा संतुलित रूप से हमको लय और ताल दिखाई देता है। लेकिन इसका प्रसंग बदल जाएगा आगे जो मैं आपको बता रही हूँ। सखी है कतऊ न देख मधाई, इसका प्रसंग क्या है कि जब कृष्ण ब्रज को छोड़कर मथुरा चले गए हैं और जब वो मथुरा चले गए हैं तो वहां से अभी लौटे नहीं हैं। अब उनके लौटने का इंतजार राधा कर रही है। तो किस तरीके से राधा उनके लौटने का इंतजार कर रही है, वो जो चित्र है वो बिंबात्मक शैली में हमारे सामने विद्यापति ने प्रस्तुत कर दिया है। क्या कह रही है? सखी है कतऊ ना देख मधाई, मतलब बहुत ज्यादा बेचैन है राधा, इंतजार कर रही है कृष्ण का, क्योंकि कृष्ण मथुरा गए हैं और उसके जाने के बाद ना तो वहां से कोई उनका संदेश आया है, ना वो राधा से कभी मिले हैं। तो राधा उनके विरह में व्याकुल हो रही है। यहाँ मतलब राधा का प्रोषित पति का रूप हमको दिखाई दे रहा है। प्रोषित पति का वह नायिका होती है जो कि अपने पति या प्रेमी से बहुत दूर होती है और व्याकुल और आकुल होती है बहुत ज़्यादा उनसे मिलने के लिए। तो यहाँ हमें राधा का वो वियोगी रूप देखने को मिल रहा है। तो वो बहुत ही व्याकुल होकर कह रही है, सखी है कतऊ ना देख मदाई, हे सखी मुझको कहीं भी माधव दिखाई नहीं दे रहे, जबकि मेरी आंखों को तो माधव को देखने की आदत है और कितने मतलब माह बीत गए लेकिन कृष्ण मुझे कहीं भी दिखाई नहीं दे रहे हैं। कांप शरीर धीर नहीं मानस अवधि नियर भेल आई। और यहाँ ये संकेत मिला है हमको कि राधा ये कह रही है कि कृष्ण के लौटने की जो अवधि है, जो समय है, वो निकट आ गया है। तो अब निकट आ गया है तो हमारे सामने एक प्रश्न उठता है कि क्या कृष्ण कभी लौटकर आए थे, मथुरा से ब्रज लौट कर आए थे? तो ये विद्यापति की एक मौलिक उद्भावना हमको यहाँ देखने को मिल रही है। उन्होंने ये कहलवाया है राधा से कि कृष्ण जाते जाते राधा से कुछ वायदा करके गए थे और कुछ टाइम फिक्स करके गए थे, अवधि फिक्स करके गए थे कि मैं लौट कर आऊंगा।
तो राधा उसी अवधि को निकट आ गई है और जब वो अवधि निकट आ गई है कृष्ण के आने की तो राधा की अधीरता और ज्यादा बढ़ती जा रही है। और ये बड़ा एक मनोवैज्ञानिक सत्य भी है कि जब हमें किसी की प्रतीक्षा होती है, इंतजार होता है, तो और बिल्कुल जब वो अवधि निकट आ जाती है तो हमारी व्याकुलता और ज्यादा और अधीरता हमारी और ज्यादा बढ़ जाती है। तो राधा की अधीरता भी बहुत बढ़ गई है उस समय को सोचकर कि जब कृष्ण के आने की अवधि पास आ गई है और कृष्ण जब आ जाएंगे तो मेरी स्थिति क्या होगी, वो सोच सोचकर उसका शरीर कांप रहा है और धीर नहीं मानस, उसके मानस में कोई, उसके मन में धैर्य नहीं है, अधीर हो गई है, धैर्य उसका छूट गया है और उसी चक्कर में उसका जो शरीर है वो कांप रहा है कि कृष्ण आएंगे तो वो क्षण मेरे लिए कैसा, मतलब वो क्षण मेरे लिए कितना भावुक क्षण होगा। माधव मास तीति भयो माधव अवधि कहिए पिय गेला। और वो बता रही है अपनी सखी को कि मेरे जब प्रियतम कृष्ण जब मथुरा गए थे तो वो मुझसे कहकर गए थे कि मैं माधव मास यानी कि बैसाख मास की एकादशी को लौट कर आ जाऊंगा और ये अवधि आने वाली है, आने वाली है, इसलिए मेरी अधीरता और ज्यादा बढ़ती जा रही है। तो वो अपनी सखी से अपने मन का जो राज है, जो रहस्य है, जो कृष्ण उनको कहकर गए थे, वो उस राज को साझा कर रही है अपनी सखी के साथ। तो कह रही है कि कुछ जुग संभ परस कर बोलन ते परतीति मोहि बेला। अब जब राधा कृष्ण का इस तरीके से इंतजार कर रही है तो सखी और सारे जो ब्रजवासी हैं वो तो यही कहते हैं कि नहीं कृष्ण अब लौट कर नहीं आने वाले हैं, लेकिन राधा बार बार कह रही है कि नहीं कृष्ण लौट कर आएंगे, मुझे पूरा विश्वास है। तो जब वो ये कहती है कि मुझे पूरा विश्वास है तो सखी का जिज्ञासा बढ़ जाती है। सखी का प्रश्न है कि भाई तुम्हें कैसे विश्वास है कि कृष्ण लौट कर ही आएंगे, क्योंकि ब्रजवासियों को तो अब ये लगने लगा है कि कृष्ण लौट कर नहीं आएंगे। तब राधा अपने कृष्ण के साथ जो मुलाकात हुई है मथुरा जाने से पहले उसने कृष्ण से, उस मुलाकात को अपने सखी के साथ साझा कर रही है और कह रही है कि कुछ जुग संभ परस कर बोले, अरे भाई कृष्ण ने कृष्ण ने मेरे शिवलिंग रूपी स्तनों को छूकर कहा था कि मैं बैसाख मास की एकादशी तक लौट आऊंगा। कुछ माने स्तन, जुग संभ, संभ माने शंभु, जैसे परस मानी छूकर, छूकर बोला था। अब देखिए यहाँ पर विद्यापति की जो भाषा की बिंबात्मकता है, जो चित्रात्मकता है, वो देखिए कि उन्होंने स्तन की तुलना, रूपक अलंकार है यहाँ पर, स्तन की तुलना शिवलिंग से की है उनके आकार में समानता के कारण कि जो कृष्ण है उन्होंने राधा को छूकर, राधा के स्तनों को छूकर ये आश्वासन दिया था कि मैं लौट कर आऊंगा। इसलिए राधा कह रही है कि ते परतीति मोई भेला, इसलिए मुझे पूरी तरीके से भरोसा है कि कृष्ण लौट कर आएंगे। लेकिन जब तक कृष्ण लौट कर नहीं आ रहे हैं तब तक राधा की स्थिति क्या हो रही है उसका वर्णन आगे किया गया है कि मृगमद चानन परिमल कुमकुम के बोल शीतल चंदा। वो कहते हैं, वो कह रही है अपनी सखी से राधा कि जो कस्तूरी है और चंद्रमा है और परिमल के फूल हैं, कुमकुम है, चंद्रमा है, इन सब की प्रकृति शीतल है, शीतलता देने वाली है, ऐसा कहा जाता है। स्वाभाविक है ये सारी चीज़ें बहुत शीतल हैं, शांति प्रदान करती हैं और शीतलता प्रदान करती हैं। लेकिन राधा को इनसे शीतलता प्राप्त नहीं हो रही है। राधा कह रही है कि पिया बिसलेख अनल सो बेसिए विपत चीन भलमंदा। वो कह रही है कि चूंकि कृष्ण मेरे पास नहीं है, मेरे प्रीतम से मेरा वियोग हो गया है, तो ये शीतल वस्तु जो शीतल कही जाने वाली वस्तु हैं, जो शांति और चैन और सुख देने वाली जो सुखदाई जो वस्तुएं हैं, वो भी मेरे लिए अनल बन गई हैं, अग्नि की तरह बन गई हैं, अग, अग्नि की तरह ये मुझे जला रही हैं। विपत चीनिय भलमंदा। और अब मुझको एक बात समझ में आ गई है कि ये शीतल वस्तुएं भी मुझे जला रही हैं, यानी कि मेरा बुरा समय है, मेरा समय अच्छा नहीं चल रहा है, और बुरे समय में ही अच्छे मित्रों की या अच्छी चीजों, अच्छे और बुरे की पहचान होती है। अब देखो मेरा बुरा समय है, ये शीतल वस्तुओं को मुझे और ज्यादा शीतलता देनी चाहिए, पर ये शीतलता नहीं दे रही है, ये मुझे और ज्यादा जला रही है। अब राधा को ये जला क्यों रही है? क्योंकि ये सब जो श्रृंगार प्रसाधन है जिनके नाम लिए गए हैं, कस्तूरी है या चंदन है या परमल कुमकुम है, ये सब और या चंद्रमा की चांदनी है, ये कृष्ण के साथ जब राधा रहती थी तो ये उसके लिए बड़ी सुखकारी होती थी। लेकिन अब यही सब चीजें कृष्ण की याद को और ज्यादा भड़का रही हैं, कृष्ण के उसके वियोग की ज्वाला को और ज्यादा भड़का रही हैं। इसलिए राधा को ये सब अपनी दुश्मन लग रही हैं और इसलिए वो कह रही हैं कि विपत्ति के समय में अब मैंने ये अच्छे तरीके से जान लिया है कि ये चीज भी मेरा साथ विपत्ति चीन भलमंदा, मतलब विपत्ति के समय में ही कौन भला है और कौन बुरा है, ये विपत्ति के समय में मालूम पड़ता है। और अब मुझे मालूम पड़ गया कि ये जो कस्तूरी है, चंदन है, परमिल कुमकुम है, चंद्रमा है, ये सब मेरे भला चाहने वाले नहीं है, ये तो सब मेरे आग को, मेरे वियोग को, मेरे दुख को और ज्यादा बढ़ाने वाले हैं। पिया बिस बनई विद्यापति सुन बर जोवत चित्त जनु झंक आजे। और उसकी इस व्याकुलता को, आकुलता को देखकर विद्यापति सखी से कहलवा रहे हैं कि विद्यापति कह रहे हैं कि सुन, तू बहुत गुणवती और सुंदर नारी है, तेरे मन में जो ये दुख है, जो कष्ट है, जो व्यथा है, जो झीक रही है तू, जो ते, तेरा मन में जो एक नकारात्मकता जो भर गई है, इसको तू खत्म कर। वो आश्वासन दे रही है कि क्योंकि हमने इससे पहले वाले पद में भी देखा है कि कृष्ण आश्वासन देकर गए हैं कि मैं लौटूंगा, तो वही विद्यापति यहाँ पर कह रहे हैं कि कृष्ण जरूर आएंगे, तेरे पति जरूर आएंगे और तेरा सारा क्लेश मिटा देंगे, तेरा सारा दुख मिटा देंगे। और जब तेरा सारा दुख मिट जाएगा तो केवल केवल तू ही खुश नहीं होगी, बल्कि पूरा जो मानस समाज है, जो मनुष्य समाज है, इस सबको भी प्रसन्नता की प्राप्ति होगी। मतलब विद्यापति यहाँ ये कहना चाह रहे हैं कि राधा कृष्ण का जो मिलन है वो भी लोक मंगलकारी है, समाज के लिए भी प्रसन्नता का कारण है। इसलिए कृष्ण आएंगे और राधा से मिलेंगे और न केवल राधा को प्रसन्नता सुख देंगे बल्कि पूरे लोक समाज को भी खुश, खुशी और प्रसन्नता, सुख देंगे। तो इसी के साथ आज हमारे विद्यापति के ये पद समाप्त होते हैं। इनके मैंने इसके सारे भावार्थ आपको समझा दिए। साथ में जो विशेष में आप काव्य का सौंदर्य जो लिखते हैं वो हर चीज़ मैंने बताई है आपको, भाषा, छंद, इनके अलंकार, रस, इसका श्रृंगार रस। अब यहाँ पर ये श्रृंगार का वियोग पक्ष है, लेकिन जैसे चौथे पद में हमने पढ़ा कि वहाँ पर श्रृंगार का संयोग पक्ष है, तो आप ये देखिए कि कहाँ पर संयोग है, कहाँ पर वियोग है, इस तरीके से। यदि फिर भी कोई आपको दिक्कत आए तो आप मुझे बताइएगा, मैं आपकी हर प्रॉब्लम को दूर करने की कोशिश करूँगी।